नमस्ते दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Digital Tyari के इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप सभी कैसे हैं? मैं उम्मीद कर रहा हूं आप सभी जोरदार होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और Digital Tyari के इस यूट्यूब चैनल पे रोजाना मेरी Class देख रहे होंगे। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज अपना number system में Rules of Divisibility में पार्ट थ्री। और दोस्तों पार्ट थ्री में आज मैं आपको बताने वाला हूं विशेष नियम, स्पेशल रूल। दोस्तों जो जो आपने Divisibility रूल्स में यानी कि भाजकता के नियम में पढ़े हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, वो सारे नियम आपको याद होने चाहिए। तो ये विशेष नियम आपके लिए बहुत ज्यादा उपयोगी साबित होगा एग्जाम में। कैसे देखते तो आज स्टार्ट करते हैं दोस्तों विशेष नियम। विशेष नियम दोस्तों, स्पेशल रूल। क्या है स्पेशल रूल दोस्तों, देखते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको समझनी पड़ेगी सह अभाज्य संख्याएं। स्पेशल रूल को समझने के लिए आपको पहले समझनी पड़ेगी दोस्तों अभाज्य संख्याएं क्या होती है, सह अभाज्य संख्याएं क्या होती है। इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों इनको को प्राइम नंबर्स, को प्राइम नंबर्स। चलिए दोस्तों सबसे पहले देखते हैं होती क्या है। ध्यान से दोस्तों लिखिएगा आप, मैं लिख रहा हूं। यदि दो या दो से अधिक, यदि दो या दो से अधिक संख्याओं का <laughs> एचसीएफ, एचसीएफ को ही बोलते हैं दोस्तों जीसीडी यानी मासा एक हो, कितना हो दोस्तों, वन हो, तो उन संख्याओं को सह अभाज्य संख्याएं कहते हैं। दोस्तों स्पेशल रूल समझने से पहले आपको को प्राइम नंबर पता होना चाहिए क्या होते हैं। आइए समझाता हूं। और को प्राइम नंबर भी आपको किसमें से ढूंढने दोस्तों, जो मैंने आपको भाजकता के नियम कराए उसमें से। कौन कौन से दोस्तों, दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, और आपको दो ही नंबर लेने। क्यों लेने उसका रीजन मैं अभी लास्ट में इसके वीडियो में बताऊंगा कि विशेष नियम का क्या उपयोग है अपने एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके कैलकुलेशन में ये किस तरह से आपको बूस्टअप करेगा वो मैं आपको बताऊंगा अभी। तो सबसे पहले वापस से देखिए दोस्तों क्या बोला, यदि दो या दो से अधिक संख्या हो, दो भी हो सकती है दोस्तों, अपन यहाँ दो लेके चलेंगे, दो से अधिक संख्याओं का एचसीएफ जीसीडी एक हो, जीसीडी या एचसीएफ होता है दोस्तों अगर दो या दो से अधिक संख्याएं केवल और केवल सिर्फ एक के टेबल में ही आती हो या उनका उभयनिष्ठ या जो कह सकते हैं कॉमन फैक्टर वन हो। कैसे दोस्तों बताता हूं, चलिए देखते हैं। जैसे मैंने लिया दो कॉमा तीन, दोस्तों समझिएगा क्या होती है सहअभाज्य संख्याएं, दो कॉमा तीन और एक लिया दोस्तों मैंने दो कॉमा छह। तो देखते हैं इन दोनों में से कौन सी सहअभाज्य संख्या है और कौन सी नहीं है। तो दोस्तों देखिए मैं देख पा रहा हूं दो का जो गुणनखंड होगा वो होगा दो गुणा एक और तीन का होगा दोस्तों तीन इंटू एक। तो मैं देख पा रहा हूं इनका जो उभयनिष्ठ यानी कॉमन फैक्टर वो है वन। तो दोस्तों ये दोनों हो चुकी है सहअभाज्य संख्याएं, को प्राइम नंबर। लेकिन दोस्तों यहाँ देख पा रहा हूं तो मैं दो इंटू एक और छह का होगा दोस्तों दो गुणा तीन गुणा एक। दोस्तों दो भी आ रहा है, एक तो आएगा ही आएगा, लेकिन उसके अलावा दो भी आ रहा है, जबकि अपन ने लिखा है एचसीएफ कितना होना चाहिए दोस्तों एक। एक सवाल और समझते हैं। देखिए दोस्तों जैसे मैंने तीन नंबर लिए दो कॉमा तीन कॉमा सात और एक लिया दोस्तों मैंने सत्रह कॉमा इक्यावन अड़सठ। ठीक है दोस्तों समझिएगा, पहले दो का बताया अब तीन संख्याओं का। तो दो का गुणनखंड होगा दोस्तों दो इंटू एक, तीन का होगा दोस्तों तीन इंटू एक और सात का होगा दोस्तों सात इंटू एक। तो जो कॉमन फैक्टर आ रहा है वो आ रहा है दोस्तों वन। तो दो कॉमा तीन कॉमा सात हो गई सहअभाज्य संख्या, जिनका एचसीएफ कितना है दोस्तों वन। यहाँ देखते हैं दोस्तों सत्रह इंटू एक, इक्यावन का करते हैं दोस्तों तीन गुणा सत्रह इंटू एक और अड़सठ का करते हैं दोस्तों, सबसे पहले दो से जाएगा ये तो चौंतीस बच जाएगा, अगेन दो से जाएगा फिर सत्रह एक। तो दोस्तों मैं देख पा रहा हूं इसका जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है वो सत्रह है। तो अपन ने बताया था अगर दो या दो से अधिक संख्या होगा एचसीएफ यानी जी सी डी म स फ एक हो तो वह संख्या सहअभाज्य संख्याएं कहलाती। ये तो मैंने आपको बताया है कि क्या होती और क्या नहीं होती। अब देखते हैं दोस्तों अपन को कौन से जोड़े लेने हैं। तो दोस्तों जो जो अपन ने भाजकता के नियम पढ़े थे वो सारे लेने। तो मैं सारे बना रहा हूँ सहअभाज्य संख्या के जोड़े, फिर मैं बताऊंगा ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, उसका रीजन क्या है। जैसे दो का सबके साथ, तीन का सबके साथ, चार का सबके साथ, दो दो, अपन को दो दो के ही जोड़े लेने। आइए समझाता हूं कैसे। देखिएगा सबसे पहले बात करते हैं, या आप राइट डाउन जरूर करें, दो कॉमा तीन, मैं सारे सहअभाज्य संख्या के जोड़े लिख रहा हूं दोस्तों, को प्राइम नंबर पेयर लिख रहा हूं। दो कॉमा तीन, दो कॉमा चार नहीं लिखूंगा क्योंकि नहीं होगा, दो कॉमा पांच, दो कॉमा छह नहीं लिखूंगा दोस्तों, वो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वो मैं आपको बता चुका हूं। तो दो और छह दोनों ही दो के पाड़े में आ रहे हैं और अपन को चाहिए जो सिर्फ केवल एक ही टेबल में एक के पाड़े में आए। देन दोस्तों आठ नहीं लूंगा, दो कॉमा आठ नहीं लूंगा तो दो कॉमा नौ, दो कॉमा दस नहीं लूंगा दोस्तों, दो कॉमा ग्यारह, ये दो के साथ जोड़े। ये क्यों बता रहा हूं उसका रीजन मैं बताऊंगा अभी, आप इनको राइट डाउन जरूर करें। बात करते हैं तीन की, तो दोस्तों तीन का दो के साथ बन चुका है, दो कोमा तीन करो चाहे तीन कोमा दो करो, बात एक ही है। अब चार, तीन कोमा चार होता है सहभाज्य संख्याओं के जोड़े, क्योंकि इनका एचसीएफ एक है, दोनों एक के ही टेबल में आते हैं इसलिए। फिर दोस्तों तीन कोमा पांच, तीन कोमा पांच, तीन कोमा पांच, तीन कोमा छह क्यों नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि तीन और छह दोनों ही तीन के टेबल में आते हैं। देन तीन कोमा सात, तीन कोमा आठ, दोस्तों तीन कोमा नौ नहीं लिखूंगा क्योंकि तीन के टेबल में आते हैं। देन तीन कोमा दस, तीन कोमा ग्यारह। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों चार के साथ, चार के साथ तीन का आ चुका है तो अब पांच छह का नहीं लिखूंगा दोस्तों, चार कोमा छह दो के टेबल में आती है इसलिए वो सहभाज्य संख्या नहीं होगी, ध्यान से समझना। देन सात, चार कोमा आठ नहीं लिखूंगा दोस्तों, चार के पार्ट में आ जाएगी, ध्यान से देखना। चार कोमा नौ, चार कोमा दस भी नहीं लिखूंगा दोस्तों, दो के टेबल में आ जाएगी, तो चार कोमा ग्यारह। अपन को वही जोड़े बनाने जो अपन ने भाजकता के नियम पढ़े, और क्यों पढ़ना है उसका रीजन अभी मैं बताने वाला हूँ और विशेष नियम भी बताने वाला हूँ, इसलिए सारे मैं ये जोड़े पहले लिखवा रहा हूँ। देन दोस्तों पांच के साथ पांच कोमा छह, पांच कोमा सात, पांच कोमा आठ, पांच कोमा नौ और पांच कोमा दस नहीं होगा दोस्तों क्योंकि उसका एचसीएफ पांच हो जाएगा, पांच कोमा ग्यारह। दोस्तों ये सारे आपके सहभाज्य संख्याओं के जोड़े हैं जो मैंने लिखे हैं और भाजकता के नियम वाले ही लिख रहा हूं। नेक्स्ट दोस्तों छह के साथ छह कोमा सात, छह कोमा आठ नहीं आएगा दोस्तों, छह कोमा नौ भी नहीं आएगा दोस्तों, दस भी नहीं आएगा, ग्यारह। ओके दोस्तों, देन सात के साथ देखते हैं दोस्तों, सात कोमा आठ, सात कोमा नौ, सात कोमा दस और सात कोमा ग्यारह। देन दोस्तों आठ के साथ आठ कोमा नौ, आठ कोमा दस नहीं आएगा दोस्तों क्योंकि दो के टेबल में आ जाएंगे दोनों, इसलिए सहभाज्य संख्या के जोड़े बनाने, और आठ कोमा ग्यारह। देन दोस्तों नौ के साथ नौ कोमा दस, नौ कोमा ग्यारह। देन दोस्तों लास्ट वाला रहेगा अपना दस कोमा ग्यारह। तो दोस्तों ये जितने भी अपन ने अभी तक पिछले दो वीडियो में, प्रीवियस दो वीडियो में पढ़े थे भाजकता के नियम, उनके मैंने सहभाज्य जोड़े बनाए। क्यों बनाए अब बताऊंगा। अब दिखते हैं दोस्तों अपन विशेष नियम, क्या लिख रहे हैं, विशेष नियम, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखिएगा आप साथ साथ। पहले सहभाज्य संख्या समझी, अब मैं आपको विशेष नियम लिखवा रहा हूं। क्या होता है विशेष नियम, समझिएगा। विशेष नियम, स्पेशल रूल। हाँ जी दोस्तों क्या है, यदि कोई संख्या n दो अलग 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 संख्याओं ए तथा बी से, देखिए यदि कोई संख्या n दो अलग अलग संख्याओं ए तथा बी से पूर्णतः विभाजित हो, कंप्लीटली डिविजिबल हो, ए तथा बी से पूर्णतः विभाजित हो, विभाजित हो, एवं एवं ए कॉमा बी सह अभाज्य संख्याएं हो। क्या हो दोस्तों? सह अभाज्य संख्याएं। कौन? ए और बी हो। तो तो ए तथा बी का गुणनफल, ए तथा बी का गुणनफल संख्या n को पूर्णतः विभाजित करेगा, हंड्रेड परसेंट करेगा दोस्तों। देखिए यदि कोई संख्या n है, चलिए एक उदाहरण लेके बताता हूं, देखिए ध्यान से क्या है वो उदाहरण, ध्यान से देखिएगा। जैसे मैंने n ली दोस्तों 24, ध्यान से देखिएगा 24। यदि कोई संख्या n, n मैंने लिए दोस्तों 24, दो अलग अलग संख्याओं a तथा b से पूर्णतः विभक्त हो। दोस्तों मैं a ले लेता हूं दो, जो अपन ने पढ़ रखे हैं भाजकता के नियम दोस्तों उन्हीं में से ही लेना और वहां से ही क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम्स में आपके Delhi Police में। ए ले लिया दोस्तों मैंने दो, बी ले लिया मैंने दोस्तों तीन। क्या दो कॉमा तीन सहअभाज्य संख्याएं हैं? हैं दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको लिखवा रखा है, ये देखिए। चलिए तो दो कॉमा तीन आपकी सहअभाज्य संख्याएं हैं। तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट ए तथा बी का गुणनफल यानी प्रोडक्ट, तो दोस्तों इन दोनों का प्रोडक्ट कीजिए, गुणनफल कीजिए छह, छह भी चौबीस को पूर्णतः विभाजित करेगा। और दोस्तों देख रहे हैं करेगा, हंड्रेड परसेंट करेगा। मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको मैं क्या बताना चाहता हूँ। If a number n completely divisible by two different number a and b and a and b is co-prime numbers, then the product of a and b also divide completely divide number n. Okay दोस्तों, ये नियम है। एक और एग्जांपल लेता हूं मैं आपको, आपको समझ में आए। जैसे मैंने 24 ही लिया दोस्तों, और दोस्तों मैंने ए ले लिया 4 और बी ले लिया दोस्तों 8। देखिए दोस्तों यहां से मैं देख पा रहा हूं कि 24 4 से भी कंप्लीटली डिविजिबल है और 8 से भी है। 4 6 जा 24 और 8 3 जा 24। लेकिन दोस्तों अगर आप देख पा रहे हैं तो 4 और 8 सहअभाज्य संख्याएं यानी को प्राइम नंबर्स नहीं हैं। तो देखिए इनका जो प्रोडक्ट होगा 32, वो 24 को कंप्लीटली डिविजिबल नहीं करेगा।
ओके दोस्तों, ये था नियम। ओके, इसको बोलते हैं स्पेशल रूल। अच्छा दोस्तों, ये नियम कहाँ काम आएगा बताता हूं मैं आपको। देखिए दोस्तों, ये अविभाज्य संख्या, जिस संख्या में दो और तीन का भाग पूरा पूरा जाता है दोस्तों, जिस संख्या में दो और तीन का भाग पूरा पूरा जाता है दोस्तों, उस संख्या में छह का भी भाग पूरा पूरा जाएगा। इन दोनों का आपको क्या करना है, गुणा। देन दोस्तों, जिस संख्या में दो और पांच दोनों का भाग, दोनों का भाग जाना जरूरी है दोस्तों, किसी एक का भी नहीं गया तो फिर नहीं जाएगा, ये ध्यान रखना। अभी मैं समझाऊंगा कैसे। जिस संख्या में दो और पांच का भाग पूरा पूरा जाएगा दोस्तों, उस संख्या में दस का भी भाग पूरा पूरा जाता है। जिस संख्या में दोस्तों दो और सात का भाग पूरा पूरा जाएगा, उस संख्या में चौदह का भी भाग पूरा पूरा जाएगा। जिस संख्या में दो और नौ का भाग पूरा पूरा जाएगा दोस्तों, ये थ्री स्टार लगाइए क्योंकि अठारह पे जरूर आता है सवाल, तो उस संख्या में अठारह का भी भाग पूरा पूरा जाएगा। दोनों संख्याओं का अलग अलग भाग जाना अनिवार्य है, कंपलसरी है, तो ही अठारह का जाएगा। नौ दूनी अठारह। जिस संख्या में दोस्तों दो और ग्यारह दोनों का भाग जाएगा, उसमें बाईस का भी जाएगा। इस तरह से देखिए दोस्तों, जिसमें तीन और चार का जाएगा उसमें बारह का भी जाएगा, जिसमें तीन और पांच का जाएगा तो उसमें पंद्रह का भी जाएगा, जिसमें तीन और सात का जाएगा उसमें इक्कीस का जाएगा, जिसमें तीन और आठ का जाएगा उसमें चौबीस का जाएगा, जिसमें तीन और दस का जाएगा उसमें तीस का जाएगा दोस्तों। उसी तरह ये सारे हैं, जैसे जिसमें आठ और नौ का जाएगा दोस्तों, आठ नम कितने होते हैं बहत्तर, उसमें सेवेंटी टू का जाएगा। जिसमें नौ और ग्यारह का जाएगा दोस्तों, उसमें निन्यानवे का जाएगा। जिसमें नौ और पांच का जाएगा दोस्तों, उसमें फोर्टी फाइव का भी जाएगा। ये है नियम। आइए इस पे करते हैं कुछ सवाल। क्या करते हैं दोस्तों, सवाल, जिससे आपको समझ में आए मैं क्या बताना चाहता हूँ। ये सवाल दोस्तों आपके एग्जाम में आ चुका है। थ्री स्टार करके लिखिएगा, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 18 से पूर्णतः विभाजित नहीं है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, पूछा जा रहा है 18 से पूर्णतः विभाजित नहीं है। तो दोस्तों मैं लिख देता हूं पहले ऑप्शन ए, क्योंकि इसमें ऑप्शन का ही सारा रोल है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब देखते हैं दोस्तों इसको अपन कैसे फास्ट करेंगे। अगर आपको जो मैंने नियम पढ़ाया अभी वो अगर याद है तो दोस्तों आपको अठारह का पहाड़ा अगर नहीं आता है तो भी आप ये सवाल within ten to fifteen second में, कितने दोस्तों, 10 से 15 सेकंड में कर लेंगे। और जिसको ये नियम नहीं आता दोस्तों वो भी कर लेगा, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन वो वहां लगाएगा 2 से 3 मिनट, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी बात नहीं है। बताता हूं कैसे। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, इंग्लिश मीडियम का कोई बच्चा हो तो वो लिखिए in the following number which number not completely divisible by 18, not completely divisible by 18। हाँ जी दोस्तों, तो ये आपके सामने ऑप्शन है। कई बच्चों को जिनको रूल नहीं आएगा वो देखिए दोस्तों क्या करेगा, 18 का पाड़ा लिखेगा पहले साइड में, 18 का पाड़ा लिखने के बाद में एक एक ऑप्शन को वो चेक करेगा, एक एक विकल्प को वो चेक करेगा। दोस्तों वो कर लेगा नो डाउट, लेकिन वो टाइम दे देगा, लेकिन अपन को उनको करना है 10 टू 15 सेकेंड। तो दोस्तों देखिए यहाँ मना कर रहा है, मना कर रहा है वो 18 से नहीं है। तो देखिए दोस्तों ये कैसे करेंगे, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि 18 को अपन सहभाज्य संख्याओं में कैसे तोड़ेंगे। तो दो कॉमा नौ यही होगा दोस्तों, यानी जिस संख्या में 2 का और 9 का, यानी जिस संख्या में 2 का और 9 का भाग पूरा पूरा जाएगा उस संख्या में 18 का भाग पूरा जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पूछा जा रहा है नहीं जाएगा, इसका मतलब किसी एक का भी नहीं गया दोस्तों, तो फिर 18 का भी नहीं जाएगा। तो दोस्तों देखिए इसमें 2 का जा रहा है क्योंकि 2 का नियम कहता है इकाई अंक, इसमें भी 2 का जा रहा है दोस्तों, इसमें जा, जा रहा है। दोस्तों अगर आप देख पा रहे हैं तो इस संख्या में 2 का भाग नहीं जाएगा क्योंकि 3 आ गए इकाई अंक में। तो दोस्तों अगर इस संख्या में 2 का भाग नहीं जा रहा है, इसमें 2 का भाग नहीं जा रहा है, तो चाहे 9 का जाए तो 18 का नहीं जाएगा, क्योंकि दोनों का जाना अनिवार्य है, कंपलसरी है। ओके दोस्तों, तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें, डी ऑप्शन। ये देखिए दोस्तों हो गया सवाल, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, बस आपको ये नियम, विशेष नियम याद होना चाहिए था कि जिस संख्या में 2 और 9 का भाग पूरा पूरा जाएगा उसी संख्या में 18 का जाएगा, और ये पूछा जा रहा है नहीं जाएगा। तो दोस्तों मैं देख पा रहा हूँ यहाँ 2 का जा रहा है, यहाँ पे भी 2 का जा रहा है, यहाँ 2 का जा रहा है, यहाँ 2 का नहीं जा रहा है। अब चाहे यहाँ 9 का जाए या नहीं जाए कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्यों? क्योंकि दोनों का जाना अनिवार्य था और अपन से पूछा जा रहा है नहीं जाएगा। तो देखिए दोस्तों अपन इसको 10 से 15 सेकंड में कर लिया। नेक्स्ट एक और सवाल देखते हैं दोस्तों। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी संख्या, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 24 से 24 से पूर्णतः विभाजित है। दोस्तों देखिएगा ध्यान से, इस बार पूछा जा रहा है, उस बार पिछली बार पूछा जा रहा था नहीं है। चलिए ऑप्शन लिखते हैं, है, इस बार आपको बताना है।
चलिए दोस्तों, है इस बार क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 24 से पूर्णतः विभक्त है। In the following number which number completely divisible by 24, इस बार आपको बताना है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको स्पेशल नियम आता है तो ये अगेन आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 सेकंड का है, और नहीं आता है तो पहले आप 24 की टेबल लिखिए, फिर एक एक संख्या में भाग दीजिए, आप कर लेंगे जरूर, लेकिन दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज्यादा टाइम आपने ले लिया और आउट हो गए। और अगर आपको ये नियम आता है तो ये 10 से 15 सेकंड है। कैसे दोस्तों बताता हूँ आपको, देखिए बहुत ईजी तरीका है। सबसे पहले आपको इसके क्या करने पड़ेंगे दोस्तों, क्या करने पड़ेंगे, सहभाज्य गुणनखंड, और इसके होते हैं दोस्तों 3 और 8, 8 3 24 होता है दोस्तों, और ये नियम अपन को आता है अगर आपको पता हो तो, 3 का भी आता है और 8 का भी आता है। तो दोस्तों देखिए, जिस संख्या में, जिस संख्या में 3 का भाग पूरा पूरा जाएगा, जिस संख्या में 3 का भाग पूरा पूरा जाएगा और जिस संख्या में 8 का भाग पूरा पूरा जाएगा दोस्तों, उसी संख्या में 24 का भी भाग जाएगा। तो दोस्तों ऐसे सवाल जब भी आते हैं तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले बड़ी संख्या देखनी है। कौन सी देखनी है दोस्तों, बड़ी संख्या। तो इस बार पूछा जा रहा है पूर्णतः विभक्त है, तो पहले देखिए दोस्तों 8 से किसमें जा रहा है, और 8 का नियम कहता है लास्ट 3 डिजिट, मैंने आपको बताए थे। अगर आपके पास नोट्स हैं तो जरूर देखिए 8 का। तो चलिए देखिए 8 का देते हैं दोस्तों, 8 नम बहत्तर बच गया दोस्तों 1 11, 11 8 के पाड़े में नहीं आता है। तो दोस्तों इसमें 8 का भाग नहीं जा रहा है, चाहे 3 का जाए ना जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अपन को इस बार बताना है 24 से विभक्त है। चलिए दोस्तों यहाँ देखते हैं अगेन, आठ आठ चौसठ बच गया दोस्तों, यहाँ से 7 उतारेंगे 0, 70 नहीं आता है, ये भी नहीं जा रहा है दोस्तों। 8 का दे रहा हूं दोस्तों पहले मैं लास्ट 3 डिजिट, आठ दस अस्सी बच गया, 4 नहीं जा रहा है। तो दोस्तों देखिए यही होगा, आठ नम बहत्तर बच गया 1 16, आठ दूनी सोलह। दोस्तों इसके अंदर 8 का जा रहा है, अब 3 का भी जा रहा है, देखिए 1 और 1 2 7 9 3 12 6 18, 3 का भी जा रहा है, दोनों का भाग जा रहा है इसलिए जाएगा। लेकिन दोस्तों अपन को यहां से भी पता चल जाना चाहिए था, क्योंकि इन तीनों में 8 का भाग नहीं जा रहा था, 8 का भाग नहीं जा रहा, तो 3 का चाहे जाए ना जाए कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो आपको समझ में आया होगा दोस्तों कि ये जो विशेष रूल था आज वाली Class का, ये कितना इंपॉर्टेंट है अपने लिए। ये नियम आपको याद होने चाहिए दोस्तों, अगर याद होंगे तो ऐसे जो इजी सवाल हैं होते हैं, बड़े इजी है दोस्तों, इजी होते हैं तो आप क्या सोचते हैं कर लेंगे, कर तो आप लेंगे दोस्तों, लेकिन आप टाइम ले लेंगे और टाइम नहीं लेना आपको, तो इसलिए ये नियम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसलिए मैंने आपको दो सवाल करवाए। देखिए दोस्तों ये दोनों सवाल आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं, एक में तो पूछा है नहीं होगा, एक में पूछा होगा, और किस तरह से इसमें विशेष नियम काम आता है ये मैंने आपको बताया। तो दोस्तों ये थी आज अपनी Class विशेष नियम पर, इनके नोट्स जरूर बनाइए। दोस्तों देखिए, मैं ये जो number system ये धीरे धीरे इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि यहाँ से कम से कम पंद्रह में से दो से तीन सवाल आएंगे और मैं चाहता हूँ दोस्तों वो दो से तीन सवाल आप फटाफट करके आए। हमारे चैनल को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों जितने भी आपके दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं जो Delhi Police का एग्जाम देने जा रहे हैं, उनको बताइए कि Digital Tyari पे पूजन सर किस तरह से पढ़ा रहे हैं और उनको जोड़िए। धन्यवाद दोस्तों।